आज हम आपको Diabetes कण्ट्रोल करने की एक हर्बल पाउडर कैप्सूल तथा होम्योपैथिक ड्रॉप के बारे में जानकारी दूंगा। इसका प्रयोग करने के बाद आपको Diabetes तुरंत कंट्रोल हो जाएगा और इसका रेगुलर प्रयोग करेंगे तो आपका Diabetes हमेशा के लिए कंट्रोल होगा और Diabetes आपका ठीक भी हो जाएगा। और इस दवा का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो वीडियो को पूरा देखें। ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो पाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और यदि डिजीज़ से संबंधित कोई प्रॉब्लम पूछना है तो रोज़ रात के आठ से नौ मैं लाइव आता हूं, तो उसमें अपना आके सवाल पूछ सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, Homeopathic at home में आपका स्वागत है। मैं Avishek kumar. आज हम आपको Diabetes को तुरंत कंट्रोल करने के लिए एक एक हर्बल कैप्सूल पाउडर और होम्योपैथिक ड्रॉप के बारे में जानकारी दूंगा, जिसका रेगुलर प्रयोग करने के बाद आपको Diabetes कंट्रोल हो जाएगा और ये कभी नहीं बढ़ेगा। और इसका अगर रेगुलर प्रयोग करते हैं तो आपका Diabetes हम ठीक भी हो सकता है। यह बहुत अच्छी और कारगर दवा है। दोस्तों, Diabetes का मतलब होता है रक्त में Sugar की मात्रा का बढ़ना। दोस्तों, आजकल Diabetes की प्रॉब्लम कॉमन होती जा रही है। हर घर में किसी न किसी एक व्यक्ति को Diabetes ये जो होते जा रहा है। पहले यह समस्या ओल्ड एज में होती थी, लेकिन आजकल लाइफ स्टाइल में बदलाव के कारण यह समस्या किसी भी एज में हो सकती है। जैसे लाइफ स्टाइल में बदलाव, जैसे समय पे नहीं खाना, समय पे नहीं सोना, ज़्यादा टेंशन लेना, इन सब कारणों से आजकल Diabetes की प्रॉब्लम किसी एज में भी होती जा रही है। तो यदि आपको Diabetes हो गया है तो उसी को कंट्रोल करने के लिए आज मैं एक हर्बल कैप्सूल पाउडर तथा होम्योपैथिक ड्रॉप के बारे में जानकारी दूंगा, और जिसका रेगुलर प्रयोग करेंगे तो आपका Diabetes ठीक भी हो जाएगा और यह कंट्रोल हमेशा रहेगा। दोस्तों, अब हम जानते हैं Diabetes होने पर आपको क्या-क्या लक्षण दिखाई देंगे। Diabetes होने पर आपको यूरिन करने के लिए बार-बार जाना होगा। खासकर ये प्रॉब्लम आपको रात में ज़्यादा होगी। जैसे रात में यूरिन तीन से पाँच बार आपको जाना पड़ेगा। आपको Diabetes होने पर रात में ज़्यादा यूरिन करने के लिए जाना पड़ेगा। आपको प्यास ज़्यादा लगेगी, आपको बार-बार पानी पीने की इच्छा होगी, आपका गला सूखेगा। इसमें आपको भूख ज़्यादा लगेगी, बार-बार खाने की इच्छा करेगी और आपको हमेशा मीठी चीज़ खाने की इच्छा करेगी। आपको बिना किसी कारण के आपसे आपके बॉडी का वेट लॉस कम होने लगेगा। आप हेल्दी खाना खाएंगे, सोचते हैं कि हम हेल्दी खाना खाते हैं फिर भी मेरा वेट लॉस क्यों कम हो रहा है, तो ये Diabetes के लक्षण हैं। यदि आप कम काम करके ज़्यादा थकान हो जाते हैं, पहले जितना एनर्जी फील करते थे उतना आप एनर्जी एनर्जेटिक फील नहीं करेंगे, यानी कि कम काम करने से आपको ज़्यादा थकान होने लगेगी, तो यह Diabetes के लक्षण होंगे। आपके हाथ पैर में बर्निंग सेंसेशन होगी, झनझनाहट होगी, सुन्नपन हो जाएगा।
और कभी-कभी आपको ऐसा लगेगा कि हाथ पैर पर चींटियाँ रेंग रही है, ऐसा फील होगा, तो ये Diabetes के लक्षण हैं। आपका स्किन ड्राइनेस हो जाएगा। यदि आपके बॉडी पर कोई जख्म हो गया है तो वह जख्म जल्दी नहीं भरेगा, तो ये Diabetes के लक्षण होंगे। आपको यदि Diabetes होता है तो Diabetes के कारण आपके बॉडी का दूसरा ऑर्गन भी प्रभावित हो सकते हैं। Diabetes होने पर आपके आँख की रोशनी कमज़ोर हो सकती है। Diabetes होने पर आपको हाई बीपी हो सकती है। Diabetes होने पर आपका किडनी में प्रॉब्लम आ सकती है। दोस्तों, तो Diabetes होने पर आपको ये सब लक्षण दिखाई देंगे। यदि आपको किसी प्रकार का Diabetes हो, यानी टाइप वन या टाइप टू हो, तो आप अंग्रेजी दवा खाकर या इंसुलिन का इंजेक्शन लगाकर आप परेशान हो गए हैं, तो, तो आज हम आपको उससे निदान पा, पाने के लिए एक हर्बल कैप्सूल और पाउडर तथा होम्योपैथिक ड्रॉप के बारे में जानकारी दूंगा, जिसका प्रयोग करके आप Diabetes को तुरंत कंट्रोल कर सकते हैं और इस दवा का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। यह बहुत अच्छी और कारगर दवा है। इसका प्रयोग करके बहुत सारे लोग को Diabetes कंट्रोल हुआ है। दोस्तों, अब हम चलते हैं दवा की ओर। तो पहली दवा का नाम है Daybo Fresh Powder. यूज करने का तरीका, एक चम्मच पाउडर सुबह में ताज़े पानी के साथ लेना है। में एक चम्मच खाना खाने के बाद ताज़े पानी के साथ लेना है। और दूसरी दवा का नाम है Daybo Fresh Boosto Power capsule. Use करने का तरीका, दो कैप्सूल को सुबह खाली पेट खाना है और दो कैप्सूल को शाम में खाना है। और तीसरी दवा का नाम है Dibonil Drops. यूज करने का तरीका, वन फोर्थ कप पानी में बीस बूंद डालकर सुबह, दोपहर और शाम लेना है। दोस्तों, एक दवा से दूसरी दवा के बीच कम से कम पंद्रह मिनट का अंतर दें। जैसे पाउडर को आप लेते हैं तो उसके पंद्रह मिनट के बाद ही कैप्सूल का प्रयोग करें और उसके पंद्रह मिनट के बाद ही Dibonil Drops का प्रयोग करें, तो दवा ज़्यादा असर करेगी। इस दवा का प्रयोग करके आप Diabetes को तुरंत कंट्रोल कर सकते हैं। यदि आपको Diabetes के कारण ब्लड Sugar बढ़ा हुआ है तो उसमें तुरंत कंट्रोल हो जाएगा। यदि आपको रात में ज़्यादा बार बार यूरिन आती है तो आपको इस, इस दवा का प्रयोग करने से तुरंत आपका यूरिन कंट्रोल हो जाएगा। यदि, यदि आपको Diabetes के कारण तुरंत थक जाते हैं काम करने से तो ये प्रॉब्लम भी ठीक हो जाएगी। यदि आपको Diabetes के कारण किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम आती है तो इस दवा का प्रयोग करने से आपको वो प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। इन सब दवा का प्रयोग करके आपको Diabetes में तुरंत आराम पहुंचेगा और इस दवा का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। अब Diabetes में कुछ परहेज मैं बता रहा हूँ जिसको करना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, रात में अगर खाना खाना और सोने के बीच में दो से तीन घंटे का अंतर ज़रूर दें। यदि आप दस बजे रात में सोते हैं तो सात से आठ के बीच खाना खा लें।
और खाना खाने के आधे घंटे के बाद ही ये पानी पिएं और पानी भी गर्म करके पिएं, यानी गुनगुना पानी आपको पीना है हमेशा। चीनी, चावल, डब्बाबंद खाना, मैदा, बिस्किट, आइसक्रीम बिल्कुल बंद कर देना है। आपको सुबह उठकर आधे घंटे एक्सरसाइज करना है या मॉर्निंग वॉक करना है। तो इन सब परहेज के साथ दवा का प्रयोग करेंगे तो आपको दवा बहुत जल्दी असर करेगी और आपका Diabetes तुरंत कंट्रोल हो जाएगा। यह दवा बहुत अच्छी और बहुत ही कारगर है। यह दवा और यह कैप्सूल, पाउडर और ड्रॉप बहुत ही अच्छी और बहुत ही कारगर है, यानी Diabetes की रामबाण की तरह आपको काम करेगा। यदि दोस्तों अगर आपको यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। यह वीडियो आपकी जानकारी के लिए बनाया गया है। दवा लेने से पहले कोई नज़दीकी डॉक्टर से सलाह लेके ही दवा का प्रयोग करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।